नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit पे। तो दोस्तों बहुत बड़ा अपडेट आ रहा है और अगर आप देखेंगे तो सरकार की तरफ से अपडेट आ रहा है जो इम्पैक्ट करेगा कल बाजार में, चूंकि मार्केट क्लोज होने के बाद ये अपडेट आया था और आपको पता है कि यहाँ पे आपको सारे अपडेट पता होने चाहिए। तो लाइव मार्केट को ट्रैक करने के लिए हमने सारे पर्टिकुलर देखिएगा आपको अपडेट टेलीग्राम पे भी प्रोवाइड कर दिए हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन करिएगा। और कल यहाँ पे देखने को मिलेगा फ्यूचर एंड ऑप्शन का प्राइस एक्शन, तो उसको भी मिस मत करिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको पता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट विंडफॉल टैक्सेस को लेकर रिवीजन करती रहती है हर पंद्रह दिन में, लेकिन इस पर्टिकुलर रिवीजन के बाद बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है एक पर्टिकुलर सेक्टर पे और इसके साथ एक पर्टिकुलर स्टॉक पे। तो वो दोनों चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट होती हैं, क्योंकि मार्केट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत बड़ी अपडेट होती है। टैक्स का बढ़ना कहीं से भी अच्छा नहीं होता, टैक्स का कम होना बहुत अच्छा होता है। तो जब जब टैक्स कम होता है तो आपको पता है इंपैक्ट पड़ता है पॉजिटिव, और जब जब टैक्स का बढ़ता है तो इंपैक्ट पड़ता है निगेटिव। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, इन्फॉर्मेशन कोई नहीं प्रोवाइड करेगा। सबसे पहले बात करेंगे इन्फॉर्मेशन आ कहाँ से रही है, मिंट पे और भी सारे आर्टिकल पे आपको मिल जाएगी। और इसमें एक सबसे इंटरेस्टिंग बात निकल के आई है, जो एक्सपेक्टेशन की जा रही थी कि शायद नहीं हो, आगे चल के खत्म हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होगा। जो आपको समझना है, इसीलिए कहते हैं कि केवल इंफॉर्मेशन को पढ़ना नहीं है, उन्हें समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो मैं आपको ये बताऊंगा ये कोरिलेट कैसे कर रही है एक सेक्टर को और कैसे कर रही है निफ्टी को। तो अगर आप देखेंगे सेंट्रल ने देखिएगा विंडफॉल टैक्स बढ़ाया, तो चलिए विंडफॉल टैक्स हम लोग एक्सपेक्टेशन कर रहे थे कि हाँ बढ़ेगा, क्योंकि लगातार ये कम हो रहा था या फिर लगातार देखिएगा इसमें कोई एज सच बड़ा इंक्रीमेंट नहीं हो रहा था। तो आपको पता है कि इस पर्टिकुलर लास्ट वीक में काफ़ी अप रहे क्रूड ऑयल के प्राइसेस, तो उसके बेसिस पे देखिएगा गवर्नमेंट ने ये पर्टिकुलर डिसीजन लिया है। ये बहुत ही देखिएगा कॉमन बात है कि ये चीज़ आपको पता चल जाती है कि कैसे प्राइस रह रहे हैं, पंद्रह दिन का प्राइस चेक कर लीजिए और then after that आपको थोड़ा सा अंदाजा होने लगेगा कि गवर्नमेंट टैक्स बढ़ाएगी कि टैक्स कम करेगी। बट इसमें सबसे इंटरेस्टिंग फैक्टर ये है कि जब टैक्स ज़्यादा बढ़ाया जाता है तब वो मार्जिन को इंपैक्ट करता है, थोड़ा सा बढ़ाया जाता है तो उस पर इतना इंपैक्ट या फिर रिएक्शन मार्केट का नहीं आता ना इस पर्टिकुलर सेक्टर का आता है जिसका नाम है ऑयल एंड गैस। तो आपको पता है कि जब कम बढ़ाया जाता है तो कोई इंपैक्ट नहीं है, लेकिन जब ज़्यादा बढ़ाया जाता है तो सीधा मार्जिन पे इंपैक्ट पड़ता है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे पूरी तरीके से न्यू रेट्स इफेक्ट हो चुके हैं, सैटरडे से देखिएगा इफेक्ट हो चुके हैं, न्यू रेट्स के हिसाब से ही देखिएगा आपको, यानी कि जो ऑयल कंपनीज को टैक्स देना पड़ेगा।
तो आप देखेंगे इन लाइन विद the देखिएगा फर्मिंग ग्लोबल ऑयल प्राइसेस, आप देख सकते हैं central government has raised the seven month old windfall profit tax levied on domestically produced crude oil as well as export of diesel, aviation turbine सब पे। तो ये ना केवल देखिएगा ऑयल एंड गैस के लिए निगेटिव न्यूज है, बल्कि ए टी एफ और एविएशन टरबाइन फ्यूल देखिएगा सीधा सीधा एविएशन सेक्टर से रिलेट करता है। जब ये कम हो जाता है तो एविएशन सेक्टर का मार्जिन बढ़ जाता है, और जब ये ज़्यादा हो जाता है तो एविएशन सेक्टर का मार्जिन उसी पर्टिकुलर कॉस्ट के हिसाब से कम हो जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सेवन मंथ देखिएगा ओल्ड है ये, और इसमें जो पर्टिकुलर इंक्रीमेंट करा गया है वो ज़्यादा करा गया है। तो आप देख लीजिए मैं क्यों कह रहा हूं ऐसा। According to the notice the levy on the crude oil produced by the company such as O N G C has been hiked to rupees fifty fifty rupees per ton from nineteen hundred per ton. तो आप देख सकते हैं पचास प्रतिशत से भी ज़्यादा है। उन्नीस का देखिएगा डबल करते हैं तो अड़तीस होता है, थर्टी एट हंड्रेड होता है। और आप देखिएगा थर्टी एट हंड्रेड का भी देखिएगा थोड़ा सा और पॉइंट ऑफ व्यू ले जाएंगे तो पचास साठ परसेंट से भी ऊपर का आपका देखिएगा इंक्रीमेंट हुआ है टैक्स में। तो इसलिए बड़ा इंक्रीमेंट है। और आपको पता है इतनी तेजी से अगर इतना बड़ा इंक्रीमेंट किया जाएगा टैक्स पे तो सीधा सीधा ऑयल एंड गैस ऑन देखिएगा जो भी देखिएगा एविएशन सेक्टर है उनके पर्टिकुलर प्रॉफिटेबिलिटी पे, उनके मार्जिन पे इंपैक्ट पड़ेगा, जो कि एकदम कॉमन बात है। तो कल ये अपडेट इंपैक्ट होते हुए देखने को मिलेगी। तो अगर आप देखेंगे crude oil pumped out of the ground from the below sieved in refined converted into the fuel, आपको पता है कि बहुत अच्छा लो बनाया था, उसके बाद देखिएगा एक रिबाउंड देखने को मिला था। ये तो मैंने बात करी ऑयल एंड गैस की। अब मैं बात करता हूं centre has raise the tax on the export of diesel. तो देखिएगा इस पे भी काफी बड़ा इंक्रीमेंट हुआ है, आप देख सकते हैं पांच रुपए था, अब कितना है साढ़े सात रुपए, तो पचास परसेंट का इंक्रीमेंट देखिएगा इस पे भी हुआ है। और साढ़े तीन रुपए था तो अगर आप देखेंगे छः तक हो चुका है, तो इसमें भी देखिएगा आपको काफ़ी बड़ा इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। ये पर्टिकुलर रेट्स देखिएगा एप्लीकेबल हो चुके हैं। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात कही गई है, वो बात आपको समझनी चाहिए कि देखिएगा विंडफॉल टैक्स माना जा रहा था कि आगे चल के क्या खत्म हो सकता है, जैसे जैसे रशिया यूक्रेन पर्टिकुलर वॉर है शांत हो रहा है, क्योंकि ये कभी लगाया तो जाता नहीं था, ये तो अचानक से इस पर्टिकुलर सेक्टर में एबनॉर्मल प्रॉफिट होने लगे, तो गवर्नमेंट ने और देखिएगा ग्लोबल लेवल पे भी बहुत सारी सरकारों ने विंडफॉल टैक्स लगाया। तो क्या ये आगे भी रहेगा कि नहीं रहेगा? तो अगर आप देखेंगे तो विंडफॉल टैक्सेस से देखिएगा सरकार को मिले हैं इस फाइनेंशियल ईयर में अब तक पच्चीस हजार करोड़ रुपए। और अगर आप देखेंगे the levy will continue for now as international oil prices are up. तो अगर आप देख सकते हैं कि अभी भी वो कंटिन्यू रहेगा, जो एक्सपेक्टेशन थी वो बिल्कुल देखेगा एक्सपेक्टेशन के हिसाब से ये अपडेट नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे ये सोचा गया था कि आगे चल के क्या कहीं ये पर्टिकुलर न्यूज़ आ सकती है कि इस पर्टिकुलर टैक्स को कम किया जा सके, तो ऐसा कुछ भी अभी देखने को नहीं मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा रिलायंस इंडस्ट्री पे। और रिलायंस इंडस्ट्री देखिएगा, मैं आपको क्यों कहता हूं इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रिलायंस इंडस्ट्री देखिएगा उसी तरीके से जैसे बैंक निफ्टी, जैसे बैंक निफ्टी सपोर्ट करती है निफ्टी फिफ्टी को, वैसे इकलौता रिलायंस इंडस्ट्री सबसे ज़्यादा वेट्स देता है किसको, हमारी निफ्टी को। तो अगर आप देखेंगे तो उस पर कल इंपैक्ट पड़ते हुए देखने को मिल सकता है। अगर रिलायंस पे इंपैक्ट पड़ेगा तो निफ्टी पे भी उसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा। तो फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.